हेलो दोस्तो आज में बात करूंगा और्गेनिक फॉर्मिंग के बारे में दोस्तो और्गेनिक फॉर्मिंग का नाम आपने कहीं ना कहीं तो सुनाई होगा और और और्गेनिक फॉर्मिंग जो की एक महतोपूर्ण जुमी का रखती है एगरिकल्चर में दोस्तो और्गेनिक क्रशी की वह प्रनाली है जिसके द्वारा आप अपने फसल की पैदावार को अधिक से अधिक बढ़ा सकते हैं और्गेनिक फॉर्मिंग यानि की जैविक खेती ग्रसी की वह प्रनाली है जिसके द्वारा किसान अपने खेत में बिना कोई रासाइनिक खाथ या उर्वरकों के प्रियोग करके एक अच्छी पैदावार लेता है और इस प्रकार प्राप्त जो पैदावार होती है वो बेहद की उन्नत किस्मे की होती है और अच्छी होती है तो ये तो रही दोस्तों और गेंलीक खेती की बात और उसकी देफी मेचान लेकिन दोस्तों और गेंलीक की खेती का कि यदि हमारे किसान भाई अगर इस पद्धति का उप्योग अधिक से अधिक मातरा में करे तो हो सकता है कि उन्हें बहुत कम पैदावार प्राप्त हो या ऐसा जो सकता है कि बहुत अधिक पैदावार प्राप्त हो पर अगर लगातार इस पद्धति का उप्योग किया जाए तो पैदावार और एक उन्नत पैदावार की प्राप्ती होगी दोस्तो जैविक खेती एक बेहदी इंपोर्टेंस टॉपिक फ्यूचर में होने वाला है जैविक खेती जो की केवल जैविक पदार्थो जैसे वर्मी कमपोस्ट खाद आधी पर निर्भर करती है इस प्रकार की खेती से प्राप्त होने वाले फसलो की पैदावार काफी उन्नत किस्मकी होती है और इसे मार्केट में काफी अच्छा प्राइज भी मिलता है यदि किसान द्वारा इस खेती का प्द्धती का उप्योग अधिक से अधिक मात्रा में किया जाए तो वह विश्व बाजार में अपनी अच्छी पहुच बना सकता है साथ में अगर बात की जाए कि जैविक खेती के क्या क्या लाव है तो जैविक खेती के बहुत से ऐसे लाव है जो कि प्रत्यक्च और अप्रत्यक्च रूप से देखने को मिल सकते है